Hello friend, आप देख रहे हो Hamara Channel Grow Books। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो आज हम फिर से आपके लिए नई बुक लाए हैं, जिस बुक का नाम है HardcoreSelfHelp। इसका मतलब अपनी एंग्जाइटी से लड़ने के तरीके सीखें। इनका लेखक का नाम है Robert duff PhD। चलिए बुक को आपको दो लफ्ज़ों में बताते हैं। HardcoreSelfHelp 2014 में आई ये किताब एंग्जाइटी पर काबू पाने के साथ ही जीवन को शांतिपूर्ण तरीके से जीने के लिए आपका मार्गदर्शन करती है। ये समरी एंग्जाइटी डिसऑर्डर के अलग-अलग रूपों की जांच करती है और एंग्जाइटी की को कम करने के लिए कुछ अलग-अलग टेक्निक्स ऑफर करती है। यह बुक किसके लिए है? एंग्जाइटी डिसऑर्डर से जूझ रहे मरीज, डिप्रेशन, डिप्रेशन में जूझ रहे आदमी, आपके दोस्त या चाहने वाले जो एंग्जाइटी से पीड़ित हो, लगातार स्ट्रेस में रहने वाले एग्जीक्यूटिव और एंटरप्रेन्योर्स। अध्याय नंबर एक। एंग्जाइटी अलग-अलग प्रकार के होते हैं, जिनमें से कुछ के साथ रहना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होता है। कभी-कभी आपके साथ भी ऐसा ज़रूर होता होगा कि आपने कोई बुरा सपना देखा हो और जब आप डर कर उठे तो खुद को पसीने से तरबतर पाया हो। हम में से बहुत से लोगों के लिए सपने काफ़ी जाने पहचाने होते हैं, लेकिन उनका अनुभव हमेशा रेयर होता है। लेकिन क्या हो अगर यही सपने आपको हर रोज़ आने लगे, और क्या हो अगर यह सपने आपको न सिर्फ रातों को आकर डराए बल्कि दिन में भी बार-बार आकर आपको परेशान करने लगे। कुछ लोगों के लिए एंग्जाइटी हर रोज़ का साथी है, एक अनचाहा तत्व और लगातार पीछा करने वाला परेशानी होती है, जिससे पीछा छुड़ा पाना नामुमकिन होता है। ऐसी किसी सिचुएशन में आपको इससे लड़ना है। यह समरी, यह समरी आपको सिखाएगी कि आपको अपनी एंग्जाइटी का सामना कैसे करना है। इसमें आप सीखेंगे कि आपको किस तरह की एंग्जाइटी का सामना करना पड़ सकता है। देखें कि आप खुद से इससे लड़ने के लिए क्या-क्या कर सकते हैं और यह भी समझ सकते हैं कि इसके बाद भी आपको क्यों डॉक्टर से सलाह लेने की ज़रूरत क्यों है। इसके अलावा आप जानेंगे कि किस तरह सही तरीके से सांस लेने, लेना आपके पैनिक अटैक्स को रोक सकता है। अपने चाहने वालों को अपनी परेशानी कैसे समझाएं और क्यों आप अपनी एंग्जाइटी को एक नाम देना चाहते हैं। क्या आपके दिल की धड़कन बढ़ जाती है और सांस लेने में कठिनाई महसूस होती है? अगर आपका स्वास्थ्य अच्छा है तो यह, यह सभी लक्षण चिंताजनक हो सकते हैं।
जबकि एंजाइटी अलग अलग रूपों में आती है। ये मुद्दे आमतौर पर एंजाइटी डिसऑर्डर की कैटेगरी में आते हैं, जिसमें से हर एक के लक्षण अलग अलग होते हैं। हर इंसान एक समय पर चिंतित महसूस करती है, लेकिन एंजाइटी कभी कभार गंभीर रूप ले लेती है। चलिए फोबिया की ही बात करते हैं, जिससे आप में से ज़्यादातर लोग वाकिफ़ होंगे। फोबिया को एक डिसऑर्डर के तौर पर जाना जाता है, जिसमें इंसान को किसी परिस्थिति या चीज़ जैसे मकड़ी को भी देखकर डर का एहसास होता है। Post traumatic stress disorder anxiety disorder का ही एक और रूप है। ट्रॉमेटिक डिसऑर्डर या पीटीएसडी का ऐसा और ऐसा डिसऑर्डर है जो जीवन में हुई किसी दर्दनाक घटना के अनुभव का परिणाम हो सकता है, जैसे बचपन में हुआ दुर्व्यवहार या किसी लड़ाई का हिस्सा होना। और फिर आता है ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर या ओसीडी, जो एक और एंजाइटी डिसऑर्डर है जिसमें इंसान का डर उसका ऑब्सेशन बन जाता है। ओसीडी के लक्षण की बातें करें तो इसमें इंसान को निश्चित समय पर किसी विशेष वस्तु को छूते रहने का ऑब्सेशन हो जाता है, जो कि पर्सनल टिक्स तक होता है। साथ ही यह रोज़मर्रा की ज़िंदगी पर भी असर डालता है। तो एंजाइटी डिसऑर्डर के कई रूप होते हैं और एक प्रोफेशनल को मदद से आप इस बात का पता लगा सकते हैं कि एंजाइटी का कौन सा रूप आपको परेशान करता है। अगर आपको एंजाइटी डिसऑर्डर है तो इसका इलाज करवाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि एंजाइटी को अगर उसके खुद के डिवाइस पर छोड़ दिया जाए तो वो काफ़ी ख़तरनाक हो सकती है। उदाहरण के तौर पर पीटीएसडी मरीज को लगातार दर्दनाक घटनाओं के फ्लैशबैक को दूर करने, पैनिक अटैक्स का अनुभव करने और अचानक किसी वायलेंट आउटबर्स्ट को दिखाने का कारण बनता है। किसी पीटीएसडी से पीड़ित मरीज का दिमाग अनिवार्य रूप से फाइट और फ्लाइट मोड पर बंद है, जो उसे अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी को जीने से रोकता है और यहाँ तक कि एक छोटी सी आश्चर्यजनक बात भी उसके लिए एक बड़े दर्द का कारण बन सकती है। ओसीडी मरीज के रोज़मर्रा की ज़िंदगी पर भी गहरा असर डालता है, जिसमें मरीज को अपनी ज़िंदगी को ऑर्डर में रखने के लिए एक विशेष रूटीन को फॉलो करना पड़ता है। उदाहरण के तौर पर एक ओसीडी के मरीज को घर से बाहर जाने से पहले बारह बार दरवाज़ा खोलने और बंद करने का ऑब्सेशन होता है। उसकी एंजाइटी उसे यह मानने के लिए मजबूर कर देती है कि अगर उसने ऐसा नहीं किया तो उसके परिवार की एक दर्दनाक मौत हो जाएगी। यह कुछ तरीके हैं जिससे कि एंजाइटी आपके जीवन पर राज कर सकती है, लेकिन इसकी ज़रूरत नहीं है। आगे आप ठीक से सीखेंगे कि किस तरह, किस तरीके से सही इलाज आपके नियंत्रण को हासिल करने में आपकी मदद कर सकता है। अध्याय नंबर दो, एंजाइटी आपके शरीर और आपके दिमाग की उपज है।
बहुत से लोगों के लिए यह परिस्थिति जानी पहचानी होगी। आप बिस्तर पर लेटे हुए हैं, सोने के लिए तैयार हैं, लेकिन आपके दिमाग को बंद नहीं कर सकते। असल में ऐसे बहुत से लोग हैं जो मेंटल एंजाइटी का एक्सपीरियंस करते हैं, जो उन्हें रात भर जगाने पर मजबूर कर सकते हैं और साथ ही पैनिक अटैक्स भी ला सकते हैं। तो आखिर यह एंजाइटी आती कहाँ से है? एक कॉमन सोर्स है बुरा सोचना। हमेशा यही सोचते रहना कि कुछ बहुत बुरा होने वाला है। इससे व्यक्ति की चिंता इस हद तक बढ़ जाती है कि आप कल्पना करने लग जाते हैं कि एक नॉर्मल स्थिति आपके कंट्रोल से बाहर जा रही है। उदाहरण के लिए, मान लीजिए कल आपका एग्ज़ाम है। खुद पर विश्वास करके यह स्वीकार करने के बजाय कि आपने अच्छी तैयारी और पढ़ाई की है, आप एग्ज़ाम में फेल होने की कल्पना करने लगते हैं। आप कॉलेज से निकाले जाने की कल्पना करते हैं और साथ ही कल्पना करते हैं कि आपने ड्रीम्स और करियर का का कभी भी पटरी नहीं पटरी पर नहीं ला पाएंगे। ऐसी कल्पनाएं जहां स्थिति नियंत्रण से बाहर हो जाती है, आम है। एंजाइटी का एक और रूप हो जो अक्सर देखने को मिलता है वह है कल्पना। व्यक्ति अक्सर कल्पना करता है कि लोग उसके बारे में क्या सोचते हैं और लोगों का झुकाव उसकी तरफ कितना है। उदाहरण के लिए, अगर आपका फ्रेंड ख़राब मूड में घर आता है तो शायद आप सोच सोच सकते हैं कि यह सब आपकी गलती है। आप डरने लगते हैं कि ज़रूर आपने कुछ गलत किया है और अंत में आप खुद को असहज भावनाओं में फंसा हुआ पाते हैं। इन्हीं तरीक़ों से आपका दिमाग आपके एंजाइटी अटैक का कारण बन सकता है, जिसका असर आपके शरीर पर भी देखने को मिलता है। इस तरह की एंजाइटी किसी गंभीर डर को और जैविक प्रवृत्ति की वजह से होती है। दिल की धड़कन बढ़ जाना या पेट की परेशानी इसके लक्षण होते हैं। इस तरह के कॉम्बिनेशन से पैनिक अटैक हो सकता है, भले ही आपका दिमाग कितना भी कंट्रोल से बाहर ना हो। सबसे बुरी बात यह है कि आपके शरीर द्वारा लाए गए पैनिक अटैक्स कहीं से भी आ सकते हैं। यहाँ पर ऐसे भी लोगों के लोगों के केसेस हैं जो जैविक रूप से पैनिक अटैक के शिकार हैं और उनके दिमाग को पैनिक मोड में जाने के लिए किसी भी बाहरी प्रोत्साहन की ज़रूरत नहीं होती है। जिस तरह अचानक से यह पैनिक अटैक्स आते हैं, वो अक्सर उन लोगों के लिए बहुत ही तनाव का कारण बन जाते हैं जो इस परेशानी से पीड़ित हैं। वह इस बात से डरते हैं कि कहीं उन्हें एक और अटैक ना आ जाए, जिसकी वजह से उन्हें बहुत ज़्यादा चिंता होने लगती है, जो उन्हें एक और अटैक देने की संभावना को बढ़ा देता है। इनके परिणाम स्वरूप लोगों सांसें की तकलीफ, चक्कर आना और घुटन महसूस होना आम बात होती है।
सांस लेने का सही तरीका आपकी एंजाइटी को दूर करने में आपकी मदद कर सकता है। किसी भी हॉलीवुड फिल्म में जब भी किसी कैरेक्टर को पैनिक अटैक आता है तो वह अपने आप को फिर से कंट्रोल में लाने के लिए अपनी सांस को धीमे अपनी सांस को धीमा करने की कोशिश करता है। इस तरह की फिल्मों में से हमें यह एक सीख मिलती है जो कि सच में काफ़ी मददगार साबित होती है। लगातार सांस लेना एंजाइटी को कम करने का एक शानदार तरीका है। अपनी सांस पर अपना सारा ध्यान केंद्रित करके आप अपने शरीर और दिमाग को शांत करने की अनुमति देते हैं। साथ ही सांस लेना उस कारण को भी ख़त्म करता है जो आपके एंजाइटी का कारण बनता है। इसका एक्सप्लेनेशन काफ़ी आसान है। लोग बस मल्टीटास्क नहीं कर सकते। अगर आप अपनी सांसों पर पूरा ध्यान केंद्रित करें तो आपका दिमाग शांत हो जाएगा और साथ ही यह आपका ध्यान इस कारण इस कारण से भी हटाता है जिसकी वजह से आपको एंजाइटी होती है। इस बात को सुनिश्चित करने के लिए कि आप पैनिक अटैक के लिए तैयार हैं, आपको लगातार सांस लेने का अभ्यास करते रहना एक अच्छा विचार है। ऐसा करने के लिए बस चार तक गिनते हुए गहरी सांस लें, इसे सात तक गिनते हुए रोक लें और फिर धीरे धीरे आठ तक गिनते हुए सांस को छोड़ें। कुछ ही देर में आप महसूस करेंगे कि आप शांत हो गए हैं और आपकी एंजाइटी भी जा चुकी है। तो सांस लेने से आपके पैनिक अटैक्स को रोकने में काफ़ी मदद मिल सकती है। लेकिन आप इसे पूरी तरह कैसे रोक सकते हैं? खैर, खुद को आराम देकर और रिलैक्स महसूस करवाकर आप खुद को इस तरह की घटनाओं से होने वाली तकलीफ़ से बच सकते हैं। यह बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। आजकल की मॉडर्न सोसाइटी में हम हमेशा खुद को दूसरों के लिए उपस्थित करने में लगे रहते हैं। हमेशा हमारे मोबाइल फ़ोन पर मैसेज आते रहते हैं, क्योंकि हम अक्सर दुनिया भर के लोगों के साथ कोलैबोरेट करने में लग लगे रहते हैं और इसका परिणाम यह होता है कि हम देर रात देर तक काम करते रह जाते हैं। जिस तरह यह लगातार लो लेवल का स्ट्रेस प्रोड्यूस करता है, वो हमारे मेंटल हेल्थ के लिए बिल्कुल अच्छा नहीं होता और साथ ही ये पैनिक अटैक के चांसेस को और भी बढ़ा देता है। तो इसे ठीक करने के लिए चीज़ों को सही ढंग से करिए। उदाहरण के लिए आप अपने ऑफिस के समय को फिक्स कर लीजिए और बस उसी फिक्स टाइम में काम करिए। आप अपने ईमेल से डाउनलोड करके किसी ऐसे कैफ़े में जा सकते हैं जहाँ वाईफाई न हो। वहाँ जाकर वहाँ जाकर भी अपने ईमेल्स का जवाब दे सकते हैं। यह सब करने का मकसद बस इतना है कि आप हर समय उपलब्ध न रहें। अपने लिए वक्त निकाल कर आप उस पल में होने और उस पर ध्यान केंद्रित करते हुए उसे पूरी तरीके से जीने में सक्षम होंगे, जिससे आपके स्ट्रेस और एंजाइटी में होने की संभावना कम होगी।
अध्याय नंबर तीन, दूसरे लोगों के लिए आपकी एंग्जाइटी को समझना मुश्किल हो सकता है, लेकिन अपनी परेशानी को उन्हें समझाने में उनकी मदद कर सकते हैं। एंग्जाइटी एक अलग अनुभव है जो आपको असुरक्षित महसूस करा सकती है, लेकिन यह एहसास तब और बढ़ सकता है जब आपके आसपास रहने वाले लोग यह नहीं समझ पाते हैं कि आप कैसे और क्यों परेशान हैं। यह एक मेजर इशू है। बहुत से लोग अपनी एंग्जाइटी को न समझकर अपनी परेशानियों की वजह से दूसरे लोगों की ज़िंदगी में भी परेशानियां खड़ी कर देते हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि मानसिक बीमारियां जैसी एंग्जाइटी शारीरिक बीमारियों से बहुत अलग होती है। शारीरिक बीमारियां अलग होती है जिससे उन्हें दूसरों के लिए देख पाना और समझ पाना आसान होता है, लेकिन आप तब तक किसी के एंग्जाइटी डिसऑर्डर और उससे उससे होने वाली परेशानियों को नहीं समझ सकते हैं जब तक आप खुद उससे पीड़ित ना हो। हालांकि इसका मतलब यह नहीं है कि आपकी ज़िंदगी में जो लोग हैं वो आपकी मदद नहीं करना चाहते। आपके दोस्त और परिवार वाले यकीनन आपकी मदद करना चाहेंगे, लेकिन उन्हें यह नहीं पता होगा कि इस परेशानी को ठीक करने के लिए क्या कर, क्या करना उपयोगी हो सकता है और क्या नहीं। अंत में यह आपके स्ट्रेस का कारण भी बन सकता है। कहा जाता है कि आप अपने आसपास के लोगों को आपकी एंग्जाइटी को एंग्जाइटी को बेहतर तरीके से समझने में मदद कर सकते हैं और इसके लिए एक बेहतर तरीका यह है कि आप लिखकर अपनी बात कहें। एक लेटर आपकी मदद करेगा कि आप अपनी सभी परेशानी और भावनाओं को पेपर पर लिख सकें, ताकि वह दूसरा इंसान उसे आराम से पढ़कर आपकी परेशानियां समझ सके। इस लेटर के ज़रिए आप अपने चाहने वालों को बता सकते हैं कि एंग्जाइटी आपको कैसा महसूस कराती है। आप उन्हें समझा सकते हैं कि उनका बर्ताव आपकी तरफ कितना अच्छा है और आप जानते हैं कि किसी एंग्जाइटी डिसऑर्डर से पीड़ित इंसान के आसपास रहने वाले पर कैसा महसूस होता है। लेकिन उन्हें यह बात बताना भी बहुत ज़रूरी है कि जो भी आप महसूस करते हैं, ज़रूरी नहीं है कि आप हमेशा उसके बारे में बात करना चाहेंगे। यह बहुत ज़रूरी है कि दूसरों को अपनी परेशानियों में इन्वॉल्व करने के बजाय आप खुद अपनी परेशानियों को दूर करने की कोशिश करें। अपनी भावनाओं को बाहर निकाल कर आप अपने आसपास के लोगों को सही ढंग से खुद को समझने और सपोर्ट करने में मदद कर पाएंगे। किसी प्रोफेशनल की मदद से अपनी एंग्जाइटी को हराने की कोशिश करिए और ख़ुद को हमेशा याद दिलाते रहिए कि आप कितने दूर आ गए हैं और जीत के कितने करीब हैं। आपसे अपनी एंग्जाइटी से लड़ने के लिए आपके पास बहुत से तरीके हैं, लेकिन कई बार आप इससे अकेले नहीं लड़ पाते हैं। ऐसे में किसी प्रोफेशनल की मदद से अपनी एंग्जाइटी को हराना काफ़ी आसान हो जाता है।
कुछ लोगों को लगता है कि इस परेशानी से लड़ने के लिए दवाइयाँ बहुत हैं, लेकिन खुद से इसका इलाज कभी भी सही नहीं होगा। हो सकता है कि यह कुछ लोगों के लिए मददगार साबित हो, लेकिन एक अच्छे डॉक्टर की मदद से इस परेशानी को दूर करना ज़्यादा आसान हो जाता है, जो आपकी एंग्जाइटी के कारण को खोजने और उन्हें बाहर निकालने में आपकी मदद कर सकते हैं। इसके अलावा थेरेपी आपको किसी दूसरे इंसान पर भरोसा करने का एक बेहतरीन मौका देती है, जो आपकी एंग्जाइटी को समझते हुए उसे दूर करने के लिए आपको प्रेरित कर सकता है। थेरेपी आपको इस बात का पता लगाने में मदद करती है कि आपको किस तरह का एंग्जाइटी डिसऑर्डर है और किस तरह से इसका इलाज किया जाए कि आपको कम से कम परेशानी हो। जब किसी इंसान को बिना उसकी एंग्जाइटी का इलाज किए छोड़ दिया जाए तो यह तब और घातक हो सकता है। इस स्थिति में एंग्जाइटी आपको डिप्रेशन में डाल सकती है और साथ ही आत्महत्या करने की भावना उत्पन्न कर सकती है। आपने पहले पैनिक अटैक के बाद से ही अपना ध्यान खुद के द्वारा की गई उन सब कोशिशों पर कोशिशों पर केंद्रित करिए जो आपको खुद को इससे बचाने के लिए किए हैं, चाहे वह छोटी कोशिश हो या बड़ी हो। आपके द्वारा की गई आपकी हर कोशिश एंग्जाइटी से लड़ने के लिए आपके आत्मविश्वास को और बढ़ाएगी। ऐसा करने का एक बेहतरीन तरीका यह है कि आप अपनी एंग्जाइटी को एक वजूद दें। उदाहरण के तौर पर लेखक ने अपनी एंग्जाइटी को एक फ्रेंड का नाम दिया और उसे एक बीमारी के जगह एक इंसान के रूप में सोचना शुरू कर दिया। जब भी लेखक का दिन खराब जाता था तो वह समझ जाते थे कि उनका फ्रेंड मूड ख़राब का है, उनका फ्रेंड का मूड ख़राब है और वह उसकी ज़िंदगी तबाह करने में लगा है। धीरे धीरे लेखक ने फ्रेंड को अपनी ज़िंदगी से बाहर निकालने पर काम किया और कुछ ही वक्त में उन्होंने पाया कि फ्रेंड की मौजूदगी उनकी ज़िंदगी में बहुत कम हो गई। यही वह प्रेरणा थी जो लेखक को चाह चाहिए थी ताकि वह अच्छे के लिए फ्रेंड को अपनी ज़िंदगी से बाहर निकाल सके। कुल मिलाकर एंग्जाइटी डिसऑर्डर आपको बेहद कमज़ोर बना सकते हैं, लेकिन ऐसे बहुत से स्ट्रेट फॉरवर्ड टेक्निक्स है जिसके इस्तेमाल से आप खुद को शांत करके बेहतर महसूस करा सकते हैं। ऐसा कहा जाता है आप हमेशा खुद अकेले ही एंग्जाइटी से नहीं लड़ सकते। किसी प्रोफेशनल की एडवाइस के साथ साथ दोस्त और परिवार से के लोगों से हुई बातचीत आप आपको एंग्जाइटी से पीछा छुड़ाने के लिए ज़रूरी है। क्या करें? रोज़ाना चार सात आठ तक सांस लेने का अभ्यास करें। हर दिन खुद को शांत करने और आराम करने के लिए पंद्रह मिनट का समय निकालें। आपके शरीर में जो हवा प्रवेश कर रही है उस पर अपना ध्यान केंद्रित करें।
ध्यान केंद्रित करते हुए सांस लेना शुरू करें। सबसे पहले चार मिनट के लिए सांस लेने की कोशिश करें, फिर चार से गिनती करते हुए सांस रोकें और फिर अंतिम चार तक सांस छोड़ें। फिर पैटर्न को कुछ मिनट के लिए चार सात आठ में बदल दें। चार सेकंड के लिए सांस लें, सात तक अपनी सांस रोकें और आठ पर छोड़ें। शांत, सुरक्षित और तनाव से दूर किसी जगह पर सही ढंग से सांस लेने का अभ्यास करके आप इसे उस वक्त करने में समर्थ होंगे जब आपको इस, इसकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत होगी, जैसे कि पैनिक अटैक के दौरान जो कभी कभी भी कहीं से भी आता है।